अंकुर ऑफ़िस के काम से पाँच दिनों के लिए शहर से बाहर गया हुआ था, लेकिन काम जल्दी निपट गया था तो वह दो दिनों के बाद ही घर पहुँच गया। अचानक से घर पहुंचकर वह अपनी पत्नी और माँ को सरप्राइज़ देना चाहता था, लेकिन जैसे ही वह घर के दरवाजे पर पहुँचा तो उसने देखा कि उसकी माँ पुष्पा जी आँगन में बैठकर बर्तन मांज रही थी। वैसे तो वह हर समय कुछ न कुछ काम करती ही रहती थी, लेकिन उसी समय उसने देखा कि उसकी पत्नी स्मिता आँगन में आई और अपनी जूठी थाली उनके सामने रखते हुए बोली, मेरे कमरे से तुमने मेरी जूठी थाली क्यों नहीं उठाई? आधा अधूरा काम करोगी और फिर एक थाली धोने में घंटों लगाओगी। जरा जल्दी जल्दी हाथ चलाओ, अभी मेरे कपड़े भी धोने बाकी हैं। पत्नी का कड़वा स्वर सुनकर अंकुर भौचक्का रह गया, क्योंकि उसके सामने तो उसकी पत्नी माँ के साथ अच्छा व्यवहार ही करती थी। वह दरवाजे की ओट में था, इसलिए स्मिता उसे देख नहीं पाई। यह दृश्य देखना ही काफ़ी नहीं था। अचानक से आगे का दृश्य देखकर मानो वह आसमान से ज़मीन पर गिर पड़ा हो। उसकी माँ पुष्पा जी ने पीछे पलट कर देखा। बहू घर के भीतर चली गई थी तो पुष्पा जी ने अपने हाथ धोए और बहू की जूठी थाली से बचा खुचा खाना उठाकर खाने लगी। अपनी माँ को पत्नी की जूठी थाली से बचा खुचा चावल उठाकर खाते देखकर बेटे की आँखों में आँसू आने लगे। वह सोच भी नहीं सकता था कि जो माँ उसके बचपन में अपने हिस्से का निवाला भी हँसते हँसते उसे खिला दिया करती थी, आज वही माँ अपनी भूख मिटाने के लिए इस तरह जूठी थाली से चावल बीनने को मजबूर है। कुछ पलों तक तो वो जड़ होकर बस नम आँखों से यह दृश्य देख रहा था, लेकिन जब उससे देखा नहीं गया तो वो अपनी माँ के पास आया और उनका हाथ पकड़कर कहने लगा, माँ, ये तुम क्या कर रही हो? बेटे को देखकर पुष्पा जी के चेहरे का रंग ऐसे उड़ गया मानो वह कोई चोरी करती हुई पकड़ी गई हो। वह हकलाते हुए कहने लगी कुछ नहीं बेटा, बस थोड़े बर्तन थे, वही साफ़ कर रही थी। बहू की कमर में दर्द है ना तो, तो मैंने सोचा कि मैं बर्तन साफ़ कर देती हूँ। अंकुर हैरानी से बोला, जूठे बर्तनों से जूठन खाकर तुम बर्तन साफ़ कर रही थी? पुष्पा जी नज़रें चुराने लगी, फिर धीरे से बोली, बेटा मुझे बुखार था, दो दिनों से मैंने कुछ नहीं खाया था। आज खाना भी खत्म हो गया था और मुझे बहुत भूख लगी थी, इसलिए कहते कहते ही उन्होंने अपनी बात अधूरी छोड़ दी, क्योंकि आगे की बात कहने की उन्हें हिम्मत नहीं हो रही थी। अंकुर गुस्से में बोला, मैं अभी स्मिता की खबर लेता हूँ, मैं उसके भरोसे तुम्हें गाँव से यहाँ लेकर आया हूँ और मैं शहर से बाहर क्या गया, उसने तुम्हें खाने तक के लिए नहीं पूछा। वह गुस्से में तमकते हुए घर के भीतर जाने लगा तो पुष्पा जी बेटे का हाथ पकड़कर गिड़गिड़ाते हुए कहने लगी, नहीं बेटा, तुम बहू से कुछ मत कहो, बस मुझे बहू से कहकर थोड़ा सा खाना दिलवा दो, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। तुम अभी मेरे लिए बहू को कुछ बोलोगे तो फिर कल को मुझे ही सब झेलना पड़ जाएगा। तुम तो बाहर रहते हो बेटा, घर में तो बहू के साथ मैं रहती हूँ ना, तो फिर मैं बहू से दुश्मनी कैसे मोल ले सकती हूँ? अंकुर का दिल तड़प उठा कि जो माँ एक समय पर पूरी गृहस्थी की धुरी हुआ करती थी, आज वो अपनी बहू के गलत व्यवहार को देखते हुए भी कुछ कर पाने की स्थिति में नहीं थी। बस डर रही थी कि बहू और गलत व्यवहार ना करने लगे।
अंकुर की आँखों से बहते हुए आँसू अचानक से सूख गए और उसका चेहरा कठोर होने लगा। उसने सोच लिया कि अगर उसकी पत्नी उसकी माँ का सम्मान नहीं कर सकती है तो फिर वह पत्नी किस काम की? पति पत्नी एक दूसरे के पूरक होते हैं, एक दूसरे की जिम्मेदारियों में साथ निभाते हैं, एक दूसरे के परिवार के प्रति फर्ज निभाते हैं। लेकिन अगर वो साथ रहते हुए भी मेरी माँ को दो वक्त की रोटी बनाकर नहीं दे सकती तो ऐसी पत्नी के घर में रहने का फायदा ही क्या है? फिर उसने अपनी पत्नी को सबक सिखाने के लिए अपने मन को मजबूत बनाया। वह अपनी माँ के आंसू पोंछकर कहने लगा, माँ, अभी तुम्हारा यह बेटा जिंदा है, जब तक मैं जीऊंगा तब तक तुम्हारे साथ कुछ भी गलत नहीं होने दूंगा। इतना कहकर वो अपनी माँ का हाथ पकड़कर सबसे पहले घर के बाहर लेकर आया। उसने एक होटल में अपनी माँ को बिठाकर भरपेट भोजन करवाया। खाना खाने के बाद उसकी माँ तृप्त हो गई तो उसने कहा, माँ चलो अब घर पर आराम करो, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं थी ना। वह अपनी माँ को लेकर घर आया। अपनी माँ को उसने आराम करने के लिए कह दिया। तभी पति को घर पर देखते ही स्मिता खुशी से चहक पड़ी और वह उसका हाथ पकड़कर बेडरूम में ले गई और उसके सीने से लगकर मीठी मीठी बातें करने लगी। लेकिन पत्नी का यह प्यार आज उसे बस एक छलावा मात्र ही दिखाई दे रहा था। यदि पत्नी सच में उससे प्यार करती तो क्या उसकी भोली भाली माँ का ध्यान भी न रखती? अंकुर ने कठोर नेत्रों से उसे देखते हुए कहा, बंद करो अपनी यह मीठी बातें और मुझे एक बात बताओ कि मेरी माँ ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? जब से वह गांव से आई है तब से क्या उन्होंने तुम्हारे साथ कोई गलत व्यवहार किया? तुम्हें किसी बात के लिए टोका? स्मिता अचानक से यह सवाल सुनकर दंग रह गई। वो कहने लगी, नहीं तो, लेकिन तुम ये सवाल क्यों पूछ रहे हो? अंकुर ने उसे दूर धकेलते हुए कहा, मुझे तो अब तुम्हारी उपस्थिति मात्र से तुमसे नफरत सी हो रही है। तुमने दो दिनों से मेरी माँ को कुछ खाने के लिए क्यों नहीं दिया है? यह सवाल सुनते ही स्मिता कहने लगी, तुम्हारी माँ ने तुमसे मेरी झूठी शिकायत की होगी। अभी तुमने घर में कदम भी नहीं रखा और तुम्हारी माँ झूठ भी बोलने लगी। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है। वह तीनों टाइम भर पेट खाना खाती है, फिर भी मुझ पर झूठा इल्जाम लगा रही है। वह तो हम दोनों को एक साथ खुश देखना ही नहीं चाहती है। ऐसा कहकर वह रोने का दिखावा करने लगी तो अंकुर ने उसे जोर का तमाचा मारते हुए कहा, पहले तो गलती करती हो और ऊपर से अपनी गलती मानती भी नहीं हो। कोई चाहे कितना भी झूठ क्यों ना बोले, लेकिन आज मैंने जो देखा है वह कहीं से भी झूठ नहीं लग रहा था। मेरी माँ ने मुझसे तुम्हारी कोई शिकायत नहीं की थी, बल्कि जब मैं अचानक से घर पहुंचा तो मैंने खुद देखा मेरी माँ आंगन में बैठकर तुम्हारा जूठन खा रही थी। यह सुनते ही स्मिता की आंखें आश्चर्य से चौड़ी हो गई। उसने तो सोचा भी नहीं था कि उसकी सास भूख से मजबूर होकर ऐसा भी कुछ कर सकती है, और उसे कहाँ पता था कि अंकुर आज ही घर चला आएगा। वह तो अपनी सास को बस परेशान करना चाहती थी ताकि वह खुद ही गांव जाने की बात कह दे, लेकिन उसे नहीं पता था कि उसका दांव उल्टा ही पड़ जाएगा और अंकुर को उसकी सारी सच्चाई पता चल जाएगी। अब वो शर्मिंदगी से सिर झुकाकर खड़ी हो गई। अंकुर गुस्से में कहने लगा, मुझे तुम्हारे जैसी पत्नी अपनी जिंदगी में नहीं चाहिए। तुम इस घर को छोड़कर यहाँ से निकल जाओ। अब मुझे तुमसे तलाक चाहिए। तलाक का नाम सुनते ही स्मिता के चेहरे का रंग उड़ गया। वह हाथ जोड़ते हुए कहने लगी, नहीं नहीं, आगे से ऐसी गलती कभी नहीं होगी। मैं मम्मी जी को अच्छे से खाना पीना दूंगी। अंकुर गुस्से में बोला, नहीं, अगर एक बार रिश्तों में दरार पड़ जाए और किसी के लिए मन में कड़वाहट उत्पन्न हो जाए तो फिर साथ रहने का कोई फायदा नहीं है। मैं तुम्हें अब वह प्यार और सम्मान नहीं दे पाऊंगा, इसलिए मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहता और मुझे तुम पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। ऐसा लग रहा है जैसे मेरी अनुपस्थिति में तुम मेरी माँ की दुर्गति कर दोगी, इसलिए तुम्हारा घर से चले जाना ही बेहतर होगा।
जाकर किसी और के साथ अपनी ज़िंदगी की शुरुआत करो, लेकिन वहाँ भी तुम ऐसी गलती मत करना। घर के बुज़ुर्ग परिवार की नींव होते हैं और यदि उनके साथ गलत व्यवहार करोगी तो तुम्हारा भविष्य भी बर्बाद हो जाएगा और मेरी माँ का ध्यान रखने के लिए मैं ही काफ़ी हूँ। स्मिता काफ़ी गिड़गिड़ाई, लेकिन अंकुर का भरोसा उठ चुका था तो उसने उसे दोबारा मौका नहीं दिया और उसने स्मिता से तलाक ले लिया। पुष्पा जी को बड़ा दुख हुआ कि बेटे बहू का रिश्ता टूट गया, लेकिन उनके बेटे ने उन्हें समझाया कि स्वार्थी लोग कभी किसी के बारे में नहीं सोचते हैं और मुझे ऐसी जीवन संगिनी नहीं चाहिए थी जो सिर्फ़ मुझसे मतलब रखे। जब उसके पिताजी की तबीयत खराब हुई थी तो मैं भागकर उनकी सेवा करने के लिए पहुँच गया था। तो क्या उसे मेरी माँ को दो वक्त की रोटी बनाकर देना भी बोझ लगने लगा था? इंसान के कर्मों से ही उसकी नीयत का पता चलता है और अगर उसकी नीयत खराब थी तो उसके लिए इस घर में कोई जगह नहीं है। उधर तलाक होने के बाद स्मिता को मायके में भी जगह नहीं मिली, क्योंकि उसके भाई भाभी का व्यवहार उसके प्रति ठीक नहीं था। वह लोग भी अच्छे से समझ रहे थे कि स्मिता ने अपने बसे बसाए घर को अपनी बेवकूफ़ी की वजह से तोड़ दिया था, इसलिए वह लोग उसका साथ देने को तैयार नहीं थे। स्मिता छोटी मोटी नौकरी की तलाश करके किसी तरह अकेले ही ज़िंदगी गुजार रही है। ना तो उसे कोई जीवन साथी मिला और ना ही किसी रिश्तेदार ने उसे अपने घर में रहने का स्थान दिया। वो अपने अकेलेपन को देखकर घबरा उठती है, लेकिन सब किया धरा भी तो उसी का था। इधर शुरुआत में तो अंकुर ने खुद ही अपनी माँ का ध्यान रखा, फिर चार सालों के बाद उसके जीवन में कविता आई। कविता उसी के ऑफ़िस में काम करती थी और उसकी उम्र पैंतीस साल के आसपास थी। उसने अभी तक शादी नहीं की थी क्योंकि वह अपने माता पिता की इकलौती बेटी थी और उसके पिताजी का स्वर्गवास हो चुका था तो अपनी माँ का ध्यान रखने के चक्कर में वह शादी नहीं करना चाहती थी। धीरे धीरे अंकुर को कविता पसंद आने लगी क्योंकि कविता खुद से पहले अपनी माँ के बारे में सोचती थी। एक दिन अंकुर ने उसके सामने विवाह का प्रस्ताव रखा और अपनी बीती ज़िंदगी के बारे में सब कुछ बता दिया। कविता खामोश हो गई तो अंकुर ने उससे कहा, देखो कविता, हमारे जीवन में है ही क्या? मुझे भी अपनी माँ का ध्यान रखना है और तुम्हें भी अपनी माँ का ध्यान रखना है तो क्यों ना हम दोनों एक खूबसूरत सा परिवार बनाएँ और मिलजुल कर अपने बुज़ुर्गों की देखभाल करें और अपनी भी ज़िंदगी में आगे बढ़े, क्योंकि एक वक्त के बाद हम भी अकेले हो जाएँगे। उस वक्त हमें भी एक साथी की ज़रूरत तो महसूस होगी ही। अब चूँकि दोनों के जीवन का लक्ष्य एक ही था तो कविता ने भी इस रिश्ते के लिए हाँ कर दी। एक मंदिर में दोनों ने शादी कर ली और अब उनके घर में दो माएँ एक साथ मिलजुल कर रह रही थी। शादी के साल भर के अंदर कविता भी एक बच्चे की माँ बन चुकी थी। कविता का बेटा अपनी दादी और नानी के प्रेम के सानिध्य में बहुत प्यार दुलार के साथ बड़ा हो रहा था और कविता और अंकुर एक दूसरे से प्यार जताते हुए पूरे परिवार का ध्यान बड़े प्यार से रख रहे थे। तो दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो Life Tells चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।